दोस्तों, कहते हैं बदलाव की बयार जब चलती है तो पुरानी व्यवस्थाएं ढाने लगती हैं। कुछ ऐसा ही आजकल अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो रहा है। हाल ही में हमने चर्चा की थी कि कैसे BRICS देश एक नया इंटरनेशनल बैंकिंग सिस्टम बनाने की तैयारी में है, जो उन्हें अमेरिकी नियंत्रण वाले स्विफ्ट नेटवर्क से मुक्त कर सकता है। यह केवल एक नई वित्तीय प्रणाली नहीं है, बल्कि एक ऐसी रणनीति है जो वैश्विक शक्ति संतुलन को पूरी तरह से बदल सकती है। जरा सोचिए, अगर BRICS देश अमेरिकी डॉलर और प्रतिबंधों से आजाद होकर व्यापार करना शुरू कर दें, तो इसका दुनिया पर क्या असर पड़ेगा? इसी के चलते आज हम आपके सामने इस कदम के पीछे की रणनीति को खोलने वाले हैं। आपको बताते हैं कि क्यों पश्चिमी देशों के वित्तीय संस्थान इस बदलाव से हिल चुके हैं और क्यों यह पहल उनके लिए एक चुनौती बन गई है। अभी तक दुनिया भर में अधिकतर अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग ट्रांसफर स्विफ्ट नामक नेटवर्क के माध्यम से ही होते हैं, जो अमेरिका के प्रभाव में है। इसी वजह से अमेरिका कई देशों पर अपनी आर्थिक ताकत दिखा चुका है, लेकिन अब BRICS देश इस एकाधिकार को चुनौती देने के लिए तैयार हैं। वे एक ऐसी प्रणाली विकसित कर रहे हैं जो उन्हें स्विफ्ट नेटवर्क पर निर्भरता से पूरी तरह मुक्त कर देगी। तो दोस्तों, हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें, क्योंकि आज का ये वीडियो आपको अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय शक्ति संतुलन में आने वाले इस बड़े बदलाव की हर बारीकी से रूबरू कराएगा। दोस्तों, कहते हैं कहीं भी ताकतवर के रहमोक्रम पर रहने की आदत आजादी की कीमत को कम कर देती है। कुछ ऐसा ही दुनिया के कई देशों के साथ हो रहा है जो अमेरिकी डॉलर और यूरोपीय वित्तीय प्रणालियों पर निर्भर हैं। सोचिए, जब यूरोप और अमेरिका के बैंक और सरकारें पूरी दुनिया के लेन देन पर नजर रखती हैं, तो उनके पास किसी भी देश पर प्रतिबंध लगाने की शक्ति है। रूस और ईरान जैसे कई देशों पर इसी तरह की पाबंदियां लगी हैं। इस स्थिति में BRICS देश एक ऐसा विकल्प तलाश रहे हैं जो उन्हें स्वतंत्र और सुरक्षित रूप से व्यापार करने की आजादी दे सके। पहले पांच देशों का यह संगठन अब एक वैश्विक आंदोलन बन गया है। खास बात यह है कि अब 40 से 47 देशों ने इस संगठन में शामिल होने की इच्छा जताई है। यह BRICS का विस्तार न केवल अमेरिकी डॉलर की प्रधानता को चुनौती दे रहा है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली को फिर से परिभाषित कर रहा है। BRICS के सदस्य देश आज वैश्विक जीडीपी में 31.5% का योगदान कर रहे हैं, जो जी सात देशों से अधिक है। यह साफ संकेत है कि BRICS अब केवल एक उभरता हुआ संगठन नहीं, बल्कि एक मजबूत आर्थिक गठबंधन बन चुका है। इसी के तहत BRICS ने एम ब्रिज नामक एक पहल की शुरुआत की है, जो उनकी वित्तीय स्वतंत्रता की दिशा में एक बड़ा कदम है।
एम ब्रिज यानी multiple central bank digital currency bridge एक ऐसी प्रणाली है जो BRICS देशों को अपनी डिजिटल मुद्राओं के माध्यम से व्यापार करने की अनुमति देगा। इसका अर्थ यह है कि अब उन्हें डॉलर या यूरो पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। BRICS देश इस पहल के तहत ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग कर रहे हैं, जिससे लेन देन तेज, सुरक्षित और सस्ता हो जाएगा। इसका सबसे बड़ा लाभ यह होगा कि बिचौलिए हट जाएंगे। अभी जब स्विफ्ट नेटवर्क का उपयोग होता है तो लेन देन के दौरान कई बैंक और कंपनियां बीच में आती हैं, जिससे प्रक्रिया महंगी हो जाती है। एमब्रिज के माध्यम से BRICS देशों का लक्ष्य है कि दो ट्रिलियन डॉलर के वार्षिक व्यापार को अपनी डिजिटल मुद्राओं के जरिए संचालित किया जाए। तो दोस्तों, इस पहल के जरिए BRICS देश न केवल अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत कर रहे हैं, बल्कि यह दिखा रहे हैं कि अगर इरादा मजबूत हो तो बदलाव की बयार को रोका नहीं जा सकता। कहते हैं, समय और धन दोनों अनमोल हैं, जो इसे बचाना जानता है वही तरक्की की असली राह पर होता है। कुछ ऐसा ही एम्ब्रिज की तकनीक के जरिए हो रहा है, जहां केंद्रीय बैंकों की डिजिटल मुद्राओं का सीधा इस्तेमाल किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि अब व्यापार करने में न तो ज्यादा समय लगेगा और न ही अतिरिक्त खर्च। विश्लेषकों का मानना है कि इस तकनीक से लेन देन की लागत में करीब 30 परसेंट तक कमी आएगी, जो सालाना लगभग 40 अरब डॉलर की बचत कर सकती है। एमब्रिज सिर्फ एक तकनीकी बदलाव नहीं, बल्कि एक रणनीतिक कदम है। यह BRICS देशों को अमेरिकी प्रतिबंधों से मुक्त कर एक दूसरे के साथ सीधे व्यापार करने की शक्ति देगा। चीन, जो इस परियोजना में सबसे आगे है, इसे वित्तीय स्वतंत्रता के नए युग की शुरुआत मानता है। यही कारण है कि अमेरिका और पश्चिमी देशों की चिंता बढ़ रही है, क्योंकि इससे उनका वैश्विक नियंत्रण सीमित हो सकता है। इस प्रणाली का एक और आकर्षण यह है कि जो लेन देन पहले 24 से 48 घंटों में पूरे होते थे, अब उन्हें सिर्फ कुछ सेकंड में ही पूरा किया जा सकेगा। सोचिए, इससे व्यापार की गति कितनी बढ़ेगी। विशेषकर छोटे और मध्यम उद्यमों के लिए यह वरदान साबित हो सकता है, क्योंकि समय की बचत उनके व्यवसाय को मजबूती देगी। असल में इस प्रणाली का परीक्षण पहले ही सफलतापूर्वक किया जा चुका है, जिसमें चीन और यूएई ने अपने डिजिटल मुद्रा के माध्यम से लेन देन किए और इसके परिणाम बेहद सकारात्मक रहे हैं। अगर इस प्रणाली को सफलतापूर्वक लागू किया गया तो BRICS देशों के आपसी व्यापार में 20 परसेंट तक की वृद्धि हो सकती है, जो वैश्विक स्तर पर 200 अरब डॉलर के बराबर होगी। कहते हैं, बदलाव की लहर को रोकना मुश्किल है। कुछ ऐसा ही हो रहा है BRICS देशों के साथ। यह पहल न केवल उन्हें आर्थिक रूप से मजबूत बनाएगी, बल्कि वैश्विक व्यापार में उनका स्थान भी और मजबूत कर देगी।
आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक जैसे संस्थानों ने इस बदलाव को धीमा करने के लिए कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। उनका मानना है कि यह प्रणाली अंतर्राष्ट्रीय नियमों का उल्लंघन कर सकती है और इससे वित्तीय स्थिरता को खतरा हो सकता है। कई पश्चिमी नीति निर्माता यह भी मानते हैं कि चीन इस पहल का नेतृत्व करके अपने प्रभाव को और बढ़ाने का प्रयास कर रहा है, जिससे वैश्विक संतुलन पर असर पड़ सकता है। हाल ही में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने BRICS के लिए एक विशेष पेमेंट सिस्टम का विचार प्रस्तुत किया है। इस सिस्टम का उद्देश्य यह है कि BRICS देश अपनी स्थानीय मुद्राओं का उपयोग कर व्यापार कर सकें, जिससे डॉलर पर उनकी निर्भरता कम हो। हालांकि भारत, दक्षिण अफ्रीका और कुछ अन्य देश अब भी इस विचार को पूरी तरह अपनाने के लिए तैयार नहीं हैं। लेकिन अगर एम ब्रिज सफल होता है तो इससे BRICS देशों के लिए लेन देन आसान और सस्ता हो जाएगा और उन्हें वैश्विक वित्तीय स्वतंत्रता मिलेगी। इसका सबसे बड़ा फायदा छोटे और मझोले व्यापारियों को होगा, जो अब अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में आसानी से भाग ले सकेंगे, क्योंकि ट्रांजैक्शन शुल्क कम होगा। इसके जरिए भारत को विदेशी निवेश आकर्षित करने का भी सुनहरा अवसर मिल सकता है, क्योंकि निवेशक ऐसे देशों की तलाश में रहते हैं जहां एक स्थिर और भरोसेमंद वित्तीय ढांचा हो। दोस्तों, जैसा कि कहते हैं, जहां भरोसा होता है वहीं निवेश आता है। BRICS का यह कदम निवेशकों के बीच भारत की छवि को और मजबूत बना सकता है, लेकिन इस राह में कुछ चुनौतियां भी हैं। सबसे बड़ी चुनौती है साइबर सुरक्षा, क्योंकि डिजिटल मुद्रा को साइबर हमलों से सुरक्षित रखना आसान नहीं है। इसके अलावा ब्लॉकचेन तकनीक पर आधारित इस सिस्टम को अभी भी कई देशों में पूरी मान्यता नहीं मिली है। पश्चिमी देशों का इसके प्रति नकारात्मक रुख भी इस पहल के लिए एक बड़ी अड़चन साबित हो सकता है, क्योंकि वे इसे अपने वित्तीय प्रभुत्व के लिए एक खतरे के रूप में देखते हैं। आपका क्या विचार है? क्या अमेरिका कभी BRICS की प्रगति को रोकने में सफल हो पाएगा? कृपया अपनी राय नीचे कमेंट में साझा करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें। जय हिंद, जय महाकाल।